हाँ, मैं नारी हूँ। अगर ना समझो तो मैं सब पर भारी हूँ। इन रिश्तों में कभी माँ, पत्नी, प्रेमिका, मित्र, बहू, बेटी, बहन, ननद, भाभी, देवरानी, जेठानी, चाची, ताई, मामी, बुआ, मौसी, दादी, बॉस, सहकर्मी, हाँ जी, अनंत सूची है, अनंत। इन मीठे मोहक रिश्तों को अपने आंचल में बांधे मैं तलाशती हूँ खुद को। मैं मिलती हूँ खुद से। रिश्तों के इतने सुरीले सुर मैं आंगन में खड़ी, मैं बनाती हूँ एक रिश्ता अपने आप से। जी हाँ, मेरा एक रिश्ता और है, और वह है मेरा मुझसे। खुद का खुद से, स्वयं का स्वयं से। अपना सब कुछ दे देने के बाद भी मैं बचा कर रखती हूँ खुद को खुद के लिए। मैं नहीं भूलती, मैं नहीं भूलती उस खूबसूरत रिश्ते को जो मेरा मुझसे है। यह रिश्ता यह रिश्ता मुझसे मेरा परिचय करवाता है। यही रिश्ता कहता है मुझसे मुझ में ही झांकने के लिए। कितने मधुर सपने हैं मेरे भीतर जो साकार होने के लिए कसमसा रहे हैं। यह रिश्ता मुझे चुनौती देता है। ऐसा क्या है जो मैं नहीं कर सकती? यही कहता है मुझसे, सब कुछ तो कर सकती हो तुम। यह रिश्ता मुझ पर मेरा विश्वास स्थापित करता है और मैं जीत जाती हूँ दुनिया की हर जंग। मैं अपने आप से लड़ती भी हूँ, मैं अपने आप से प्यार भी करती हूँ, मैं अपने आप का सम्मान करती हूँ। यही रिश्ता यही रिश्ता समझाता है मुझे मेरे लिए मैं क्या हूँ और मेरी ज़िंदगी के क्या मायने हैं। क्या आपका है अपने आप से यह रूहानी रिश्ता? मदर्स डे पर बस यही कहना है, ढेर सारे रिश्तों के बीच बनाएं एक गहरा, नाजुक, मधुर और मजबूत सा रिश्ता अपने आप से। इस कविता को लिखा है अमित सिंह शिवभक्त नन्दी ने और अपनी आवाज़ में आप तक पहुंचा रही है अनुभूति।